हेलो दोस्तों, मैं नाजिम हुसैन आज फिर आपके लिए लेकर आया हूँ एक और नया वीडियो। दोस्तों, आज के वीडियो में हम किसी भी वस्तु का क्रय मूल्य Purchase Price ज्ञात करेंगे। यदि हमारे ये इस तरह से हम गणित के क्वेश्चन आते हैं कि हमने कोई वस्तु इतने रुपए में बेची, हमें इतने प्रतिशत हानि हुई, तो वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा। हम अंग्रेजी में क्रय क्रय मूल्य को selling price कह Purchase Price कहते हैं, विक्रय मूल्य को selling price कहते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए हम जो फॉर्मूला काम में लेंगे, किसी वस्तु को मान लिया तीन सौ चालीस रुपये में बेचने पर हमें पंद्रह प्रतिशत की हानि होती है, तो वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा, यानी वस्तु कितने रुपए में खरीदी गई थी। तो सर दोस्तों, इसके लिए हम जो फॉर्मूला लगाएंगे वो लगाएंगे Purchase Price, यानी वस्तु को क्रय मूल्य ज्ञात करने के लिए हम जो फॉर्मूला लगाएंगे, हम selling price को यानी विक्रय मूल्य को सौ से गुणा कर देंगे और उसके अंदर फिर सौ ओब्लिक सौ में से माइनस करेंगे जितने का हमें लॉस हुआ है। ये देखिए, इसका पर ऊपर फॉर्मूला होगा purchase price equal to bracket selling price into hundred oblique break bracket बंद oblique bracket start hundred minus loss percentage और ब्रैकेट बंद। आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहा होगा। तो दोस्तों, मान लीजिए कोई वस्तु हमने तीन सौ चालीस रुपये में बेची, बेचने पर हमें पंद्रह प्रतिशत का नुकसान हुआ, तो वस्तु का क्रय मूल्य क्या होगा, तो मैं आपको ये बताता हूँ। ये देखिए, सबसे पहले हमने लगाया इक्वल, ये हमने लगा दिया इक्वल। इक्वल लगाने के बाद हमने लिया इसका ब्रैकेट, ये हमने ले लिया ब्रैकेट। ब्रैकेट के अंदर पहले लिखना है विक्रय मूल्य, ये विक्रय मूल्य का मैंने सेल एड्रेस दे दिया। अब इसको इंटू करना है हंड्रेड से। ये देखिए, मैंने इसको इंटू कर दिया हंड्रेड से, मैंने इसको इंटू किया हंड्रेड से, ये मैंने इंटू कर दिया हंड्रेड से। ये देखिए, अब इस अब लगाना मैं ओब्लिक, ये मैंने ओब्लिक लगाया। ओब्लिक लगाने के बाद वापस से ये ब्रैकेट, और ब्रैकेट के बाद हम वापस से हंड्रेड, हंड्रेड को माइनस करेंगे, कितना लॉस का हुआ हमें हानि प्रतिशत को यहाँ से ये मैंने सेल एड्रेस दे दिया और मैं अब इसको कर दूंगा एंटर। तो एंटर करते ही दोस्तों मेरे सामने वस्तु का क्रय मूल्य आ गया चार सौ रुपये। तो हमने वस्तु को यदि तीन सौ चालीस रुपये में बेचा, हमें पंद्रह प्रतिशत की हानि हुई, तो वस्तु का क्रय मूल्य था हमारा चार सौ रुपये। दोस्तों, अब यदि मैं वस्तु का विक्रय मूल्य वस्तु का विक्रय मूल्य मैं कर देता हूँ। मान लीजिए वस्तु को हमने बेचा है दो सौ अस्सी रुपये में, ये लीजिए दो सौ अस्सी रुपये में। तो दो सौ अस्सी रुपये में बेचने पर हमें पंद्रह प्रतिशत की हानि होती है। तो ये देखिए दो सौ तीन सौ उनतीस रुपये के लगभग हमें हमारा वस्तु का क्रय मूल्य था। और यदि इसमें हमें हानि हुई है बीस परसेंट की या दस परसेंट की, ये देखिए मान लीजिए हमें हानि हुई है ये बीस परसेंट की, हम देख लेते हैं हमें हानि हुई है ये बीस परसेंट की, ये बीस परसेंट की हानि हुई है। तो आप देखेंगे तो वस्तु का हमारा क्रय मूल्य कितने का था? तीन सौ पचास रुपये का। वस्तु को तीन दो सौ अस्सी रुपये में बेचने पर हमें बीस प्रतिशत की हानि हुई तो वस्तु का क्रय मूल्य आ गया तीन सौ पचास रुपये। तो दोस्तों किसी भी वस्तु को बेचने पर हमें यदि कितने प्रतिशत हानि हुई है ये दोनों चीज़ हमारे पास हो तो हम वस्तु का क्रय मूल्य बहुत ही आसानी के साथ निकाल सकते हैं। दोस्तों आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ इसको लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें। आगे भी मैं आपके लिए और वीडियो लेके आता रहूँगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।